बच्चों, किरातार्जुनीयम् महाकाव्य के इस श्लोक में जो ग्यारहवां श्लोक है, वो उसमें एक श्रेष्ठ राजा का गुण बताया गया है कि दुर्योधन जब धर्म करता है तो उस समय अर्थ और काम उसके मार्ग में बाधक नहीं बनते, और जब वह अर्थोपार्जन का कार्य करता है तब धर्म और काम विघ्न नहीं डालते। काम के सेवन में भी धर्म और अर्थ बाधक नहीं बनते। अतः उसके जो त्रिवर्ग हैं वो परस्पर बिना बाधा के बढ़ते रहते हैं। यही इस श्लोक में वर्णन किया गया है। तो असक्त माराधयतो यथा यथम विभज्य भक्त्या समपक्षपातया गुणानुरागादिव सख्यमीवान न बाध्यते अस्य तिगृणः परस्परम। अर्थात यथायम यथायथम अर्थात उचित रूप से, असक्त असक्तम अर्थात आसक्ति रहित होकर के, असक्तम आराधयतो आसक्ति रहित होकर के और सेवन करते हुए, आराधयतो अर्थात सेवन करते हुए, असक्तम असक्तम आराधयतो यथायतम, असक्तम अर्थात आसक्ति रहित होकर और आराधयतो सेवन करते हुए यथायथम उचित रूप से, विभज्य अर्थात विभाग करके, भक्त्या अर्थात स्नेह भाव से, भक्ति भाग भाव से, समपक्षपातया अर्थात समान पक्षपात वाली, समपक्षपातिया अर्थात समान पक्ष पक्षपात वाली, गुणानुरागादेव अर्थात गुणों के प्रेम से, सख्य सख्यमीवान मित्रता को प्राप्त हुए के समान, न बाध्यते विरोध नहीं करते थे, अस्य यानी इसका त्रिगण है अर्थात तीनों गण, धर्म अर्थ और काम, परस्परम अर्थात परस्पर। तो यथायथम अन्वय से इसका अर्थ समझिए कि यथायथम विभज्य समपक्षपातया, यथायथम उचित रूप से विभाग करके, समपक्षपात या समान पक्षपात वाली अर्थात बिल्कुल भी कोई पक्षपात नहीं करता था, उचित रूप से विभाग करके समान पक्षपात वाली और भक्तिया स्नेह भाव से आसक्ति रहित होकर के आराध्यते सेवन करते हुए अस्य इस दुर्योधन के धर्म अर्थ और काम इन तीन पुरुषार्थों का वर्ग गुणानुरागात गुणों के प्रेम से यानी दुर्योधन के गुणों के प्रेम से सख्य तम सख्यम मित्रता को ईवान यानी मित्रता को प्राप्त हुए के समान परस्परम आपस में न बाध्यते एक दूसरे का विरोध नहीं करते थे।
असक्तमाराधयतो यथायम, आसक्ति रहित होकर के और यथायतम यथायतम उचित भाव से सेवन करते हुए विभज्य भक्त्या समपाक्ष समपक्षपातया समान पक्षपात वाली भक्ति का स्नेह से और परस्पर विभाग करते हुए गुणानुरागादिव सखी मीवान, गुणों के कारण, गुणों के प्रेम के कारण समान पक्षपात वाले एक मित्र के समान प्राप्त हुए जो तीन गण थे, धर्म, अर्थ और काम, न बाध्यते अस्य त्रिगण है परस्परम। तीनों गण परस्पर एक दूसरे को पीड़ित नहीं करते थे। तो भारतीय संस्कृति में जीवन के चार पुरुषार्थ माने गए हैं। कौन कौन से माने गए हैं? धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। इनमें जो मोक्ष है उसको परम लक्ष्य माना गया है और जो लौकिक जीवन है उसके तीन लक्ष्य माने गए हैं, धर्म, अर्थ और काम। तो इनकी संतुलित उपलब्धि से में ही जीवन की सफलता व व्यक्तित्व का पूर्ण विकास निर्भर करता है। वनीचर कहता है कि इसी कारण दुर्योधन भी अपने शासन के अंतर्गत धर्म, अर्थ और काम रूपी त्रिवर्ग का पूर्ण ध्यान रखता था। तो उसने सारे तीनों वर्ग को एक दूसरे में विभाजित कर रखा था और तीनों के प्रति ही गुणानुरागादि तीनों के प्रति ही समान भाव रखते हुए वह उसका सेवन कर रहा था। उसके यहाँ धर्म सेवन के समय अर्थ और काम से कोई बाधा नहीं पहुँचती थी और अर्थोपार्जन में धर्म और काम बाधा नहीं डालते थे। काम के सेवन में अर्थ एवं धर्म का कोई विरोध नहीं होता था। समान रूप से सेवन के कारण तीनों ही निर्बाध रूप से उसके राज्य में वृद्धि को प्राप्त हो रहे थे। कवि की यहाँ पर मान्यता है कि मानो ये तीनों ही दुर्योधन के गुणानुराग से आकृष्ट होकर उसमें निवास करने के लिए अपनी सहज शत्रुता त्याग कर मित्र बन गए हैं।